मैं दिपीका आज में आपको प्याज का गरम गरम पकोड़ा ने बता रही ह igual मैं एक लोगीश की मैं यह जो कर लागा है यह आज में टेल्ट किैसे साथ आज आज पर सेबूस का एकारिय कि तो हुआ आरे में जी आज़ी वह खते दिद्लिटित्य निकल sec यहां प्रट्रग आप गट लिजे बहीं, अब मैं इसे, अब मैं इसमें कटा हुआ हरा मिर्च, मैंने 4-5 हरी मिर्च काट लिया है, चॉप कर लिया है, छोटे-छोटे, वह मैं डाल रही हूँ, थोड़ा सा अदरक का टुकरा, ये घिसके आप ये डाल दे, मैं अदरक डाल दिया है अब मैं अजमाइन डाल रही हूँ, अगर आपको अजमाइन नहीं पसंद है तो आप इसमें खड़ा जीरा डाल सकते हैं, अजमाइन को आपको डारेक्ट नहीं डालना है, पहले इसको थोड़ा सा आप इस तरह क्रस्ट कर दें, उसके बाद आप इसमें डाल दें, अब मैं इ चम्मच बेसन डाल रही हूं यह देखिए बेसन मैंने अभी कम ही डाला है क्योंकि धीरे-धीरे मैं डालोंगी ताकि कितना लगता है या नहीं लगता है अब मैं इसमें एक चम्मच नमक डाल रही हूं नमक आफ स्वादनुसार डाले और इसे आप इस तरह करके मिलाएं आप मिलाएं और इसमें हलका सा पानी डालें जादा पानी आपको नहीं डालना है इस तरह आप सबको मिला ले यह देखिए जब यह इस तरह बनने लगे तो आप समझ जाओ कि आपका रडी हो चुका है यह देखिए आप हलका पानी जब तक नहीं डालिएगा तो यह आपको इस तरह का बनाना है अब आप देख रहा है कि मैंने प्राइपें चड़ा रखा है उसमें सरसों का तेल डाला है क्योंकि ये सरसों के तेल में प्यास का पकोड़ी बहुत ही अच्छा लगता है ये देखिए इसको पहले जादा गर्म करना है ये दुआ निकल रहा है अ इस तरह आप हाथ से भी डाल सकते हैं इस तरह आप डालें तरह दूर हटा हटा कर डालना है ताकि आपको पलटने में ख्रिक कतना है तरह आप इसे मीडियम आज पर आप कर देखिए अब आप देख रहे हैं कि मैं इसे पलट रही हूं ये देखिए इस तरह आप सबको पलट लें जो बहुत ही टीस्टी और यमी प्यास का पकोड़ा लगेगा बारीश का माॉशम है उसमें पकोड़ा तो बहुत ही अच्छा लगता है खाने में चाय के साथ ये देखिए इस अब आप देखने हैं कि पकोडी ये लाल हो चुका है, ये देखिए, इसका कलर बहुत अच्छा आया है, अब मैं इसे प्लेट में निकाल रही हूँ, अब आप प्लेट में एक एक करके सबको निकाल लेए, इस तरह का पकोडी बन गया है, अब मैं दूसरे बार इसमें बचा मेडियम आच पर पकाना है ताकि प्याद अच्छी तिनकी से अंदर भी प्रिस्पी हो जाए इस तरह आज सब को प्राइब दें इसको डार्क ब्राउन होना है आप इसने देखें ये डार्क ब्राउन होगी है इसका कलर। यह देखिए कितना अच्छा आए इस तरह मुझे डार्क ब्राउन करना है अब मैं इसे एके करके प्लेट में निकाल आइए अब आप देखे रहा है कि कि गर्म गरम पकोड़ी प्याच की पकोड़ी इंचे एक होगी एक सबस्क्रा इस किंसे, कितना अच्छा बना है इसे आप चटनी के साथ बीप करें आप खा सकते हैं या सॉस के साथ बारित के मौसम में चाय के साथ गरम गरम पकोड़ी हो जाए तो बहुत ही अच्छा लगता है यह देखें अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे लाइक सस्क्राइब कमेंट औ साथ में सेयर करना ना भोले थैंक यू